Hello and welcome back once again.
देखिए, class eleven की Accountancy में हम ये trial balance से रिलेटेड कंसेप्ट डिस्कस कर रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि जितने सेशंस मैंने अभी तक आपको trial balance के प्रोवाइड किए हैं वो आपने जरूर सुने हैं, समझे हैं, बहुत ही आसानी से आपको समझ में भी आ गए होंगे। अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो काइंडली वो जल्दी से जरूर चेक कीजिए, क्योंकि आज का जो हमारा टॉपिक है वो very very and very important topic है from final point of view. Theory के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही ज्यादा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें आज हम एरर्स के कंसेप्ट को डिस्कस करेंगे। देखिए, एरर्स क्या होती हैं? एरर का मतलब होता है गलती या मिस्टेक। तो टाइप्स ऑफ एरर, तो भाई ये एरर्स की कितनी टाइप्स हैं हमने ये डिस्कस करना है, लेकिन उससे पहले हमें पता होना चाहिए कि भाई ये गलती आ कहां से रही है, कि ये गलती नाम का कंसेप्ट यहां पर trial balance में आया कैसे है। देखो, हमने अभी तक क्या सीखा है कि जो trial balance, अगर मैं बैलेंस मेथड के पॉइंट ऑफ व्यू से ही आपको याद दिलवाऊं क्योंकि वो ज्यादा पॉपुलर है, तो हमने ये समझा था कि एक डेबिट साइड होती है और एक क्रेडिट साइड होती है। मतलब एक कॉलम हमारा डेबिट के बैलेंसेस को शो करता था और एक कॉलम हमारा क्रेडिट के बैलेंसेस को शो करता था। और हमने ये देखा था कि जब एट the end total किया जाता है तो डेबिट साइड का टोटल क्रेडिट साइड के टोटल के बराबर आता है, है ना। यही कंसेप्ट हमने अभी तक डिस्कस किया है। तो आज इसी के बेसिस पर हमारे पास आगे फर्दर ये टाइप्स ऑफ एरर्स ओरिजिनेट हो जाती हैं कि कई बार trial balance बनकर तैयार हो जाता है, लेकिन या तो टोटल मैच नहीं होता है, मतलब trial balance टैली नहीं करता है, तो उस वक्त कुछ एरर्स का हमें पता चलता है। ठीक है, मैंने अभी अभी क्या बोला कि कुछ टोटल का हमें गलती मतलब पता चलती है कि टोटल जो है कुछ मैच नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से हमें ये पता चलता है कि कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है। तो हमें ऐसी एरर्स का पता चलता है। तो इसलिए एरर की पहली कैटेगरी जो बनती है वो ये बन जाती है नंबर वन वाली कि एरर्स affecting trial balance, ऐसी एरर्स, ऐसी गलतियां जिन्होंने trial balance पर अपना असर डाला, इसीलिए तो trial balance मैच नहीं किया, इसीलिए तो डिफरेंस आया। तो these are the errors which are disclosed by trial balance. Disclosed का मतलब होता है जिससे trial balance से पता चला, मतलब जिनके बारे में हमें trial balance से पता चला। तो ऐसी एरर्स कौन सी हैं हम वो आगे पढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले एक सेकंड कैटेगरी का जो यहाँ पर हेडिंग आपको बता रखी है वो भी समझ लेते हैं कि वो क्या है।
देखिए दूसरी कैटेगरी बिल्कुल इसके ऑपोजिट है कि वो कौन सी एरर्स हैं जो trial balance को अफेक्ट नहीं कर रही हैं। अब कैसे अफेक्ट नहीं कर रही हैं हमें कैसे पता चलेगा? मतलब हमें पहले तो हम ये देखेंगे कि ये डेबिट और क्रेडिट के बैलेंसेस का टोटल बराबर आ गया, मतलब हमने तो अपनी तरफ से ये सोच लिया कि भाई मेरे लेजर अकाउंट्स बिल्कुल सही बने हुए थे, मेरे जो डेबिट और क्रेडिट के टोटल्स हैं वो आपस में मैच कर गए हैं, तो इसलिए trial balance पर कोई असर नहीं पड़ा। लेकिन trial balance पर चाहे कोई असर नहीं पड़ा, फिर भी मुझे जब अकाउंटेंट्स, जब सीएज ने आके चेक किया, ऑडिटर्स ने आकर चेक किया तो गलती पकड़ी गई। तो भाई वो कौन सी गलतियां हैं जिन्हें trial balance इफेक्ट नहीं हो रहा, मतलब जिनकी वजह से, जिनसे trial balance इफेक्ट नहीं हो रहा है, तो these are the errors which are not affected by the trial balance, या दूसरी शब्दों में errors which are not disclosed by the trial balance. तो कुछ ऐसी गलतियां हैं, अगर सिंपल सी भाषा में हम बोलें, कुछ ऐसी गलतियां हैं जो trial balance बनता है अगर मैच नहीं करती हैं, करता है टोटल, तो आइडेंटिफाई हो जाती हैं। लेकिन कुछ ऐसी गलतियां होती हैं जो trial balance मैच तो कर जाता है, टोटल मैच कर जाता है, लेकिन फिर भी वो गलतियां होती हैं, एग्जिस्टेंस में आती हैं, लेकिन बाद में आइडेंटिफाई होती हैं, जैसे जैसे हमारी डीलिंग्स होती हैं पार्टीज के साथ, या हमें बाद में चलकर ऑडिटिंग वगैरह जब होती है तब पता चलता है। ठीक है, अब हम हमारे ये फर्स्ट कंसेप्ट को डिटेल में पढ़ना स्टार्ट करेंगे। मैं फिर से बता देती हूँ कि this is very very and very important topic. First point, errors affecting trial balance. वो कौन सी गलतियां हैं जो trial balance को इफेक्ट डालेंगी? आपने सिर्फ एक बात अपने दिमाग में रखनी है कि इन गलतियों की वजह से trial balance का टोटल आपस में मैच नहीं करेगा। मतलब trial balance की डेबिट साइड वाले बैलेंसेस का टोटल क्रेडिट साइड के टोटल के बराबर मैच नहीं करेगा। सिर्फ एक ये पॉइंट आपने दिमाग में रखना है, आपको ये एरर्स बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएंगी। If the trial balance does not tally, तो मैंने भी यही बोला ना कि मैच नहीं करेगा, it will indicate that certain errors have been committed. तो ये ये इशारा करेगा, ये इंडिकेट करेगा कि कुछ गलतियां हुई हैं, which have affected the agreement of the trial balance, जिन्होंने trial balance के एग्रीमेंट मतलब इस मैचिंग को, इस टोटल के दोनों को बराबर होने वाले कंसेप्ट को अफेक्ट किया है। The accountant, अब अकाउंटेंट तो पता है ना कौन है, जो अकाउंटिंग का ये सारा का सारा काम कर रहा है, तो अभी अकाउंटेंट की जिम्मेवारी हो जाएगी ना, उसको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा ना कि क्या गलती हुई है। तो अकाउंटेंट फिर क्या करेगा, he will then proceed to find out the errors and ultimately the errors will be located. मतलब अकाउंटेंट फिर क्या करेगा, एरर्स को फाइंड आउट करने की कोशिश करेगा और अल्टीमेटली उसे एरर्स पता भी चल जाएंगी। Such errors are called the errors disclosed by trial balance और the errors which affect the agreement of trial balance. जो कंसेप्ट हमने हेडिंग में ऊपर पढ़ा था सेम वही आपको यहां पर बता दिया।
Until such errors are rectified the trial balance will not agree. मतलब जब तक इन गलतियों को सुधारा नहीं जाता है, रेक्टिफाई मतलब सुधारा नहीं जाता, सही नहीं किया जाता, तब तक जो trial balance है वो एग्री नहीं करेगा, वो मैच नहीं करेगा। अब कुछ एग्जाम्पल्स, मतलब अब आपको ये बता रखी हैं, अगर आपको क्वेश्चन आ जाए कि what are the different errors disclosed by trial balance या what are the errors which affect the agreement of trial balance, तो आपने ये कुछ एग्जाम्पल्स मेंशन करनी है। देखिए, very first, wrong casting. Wrong casting का मतलब क्या है? रॉन्ग कास्टिंग का मतलब है अगर टोटल ऑफ कैश बुक या subsidiary book is wrong. Casting का मतलब यहां पर टोटल से है कि अगर आपने कैश बुक या किसी और सब्सिडरी बुक, जो हमने sale book, purchase book, sale return, purchase return, ये सब पढ़ी हैं, अगर हम इनका टोटल गलत लगा लेंगे तो trial balance टैली नहीं करेगा। देखो इनके टोटल से क्या फर्क पड़ेगा, अगर आपको याद हो तो हमने जब कैश बुक बनानी सीखी थी, हमने सब्सिडरी बुक्स जब बनानी सीखी थी, तो हमने ये सीखा था कि भाई इनका एक पहलू यहां रिकॉर्डेड है लेकिन दूसरा पहलू इनका लेजर अकाउंट्स में दूसरी साइड पर पोस्ट हो रहा है। तो अगर हमने इनका टोटल गलत लगा लिया तो trial balance मैच नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि एक साइड पर गलत लगाया गया टोटल और दूसरी साइड पर जब लेजर अकाउंट्स बनाए दूसरी पार्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से तो वो तो सही रिकॉर्ड हुआ है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देकर बताती हूँ। मान लो हमने राम को कैश बेसिस पर सेल्स की थी, तो हमने क्या जर्नल एंट्री पास की? हमने जर्नल एंट्री पास की cash account debit to sales, यही होगी ना कैश सेल्स की एंट्री। अब मान लो कि ये सेल तो हुई थी वन थाउजेंड की, तो हमने क्या किया, हमने कैश बुक और मान लो अगर हम सब्सिडरी बुक्स भी प्रिपेयर कर रहे हैं तो हमने ये सब्सिडरी बुक्स में तो आपको पता है ना कि क्रेडिट बेसिस पर एंट्री आती है, तो ये तो कैश सेल्स हैं, तो ये जो कैश बुक है वो तो कैश के पॉइंट ऑफ व्यू से मतलब वहां पोस्टिंग हो जाएगी, लेकिन जब हम सेल्स अकाउंट बनाएंगे तब भी तो हमें अलग से इसमें सेल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एंट्री को यहां पर भी तो पोस्ट करना पड़ेगा ना। तो मान लो हमने जब सेल्स का लेजर अकाउंट बनाया तो हमने यहां पर बाय कैश वन थाउजेंड लिख दिया, ठीक है। लेकिन जब हमने कैश बुक में कैश बुक में इसकी पोस्टिंग की तो हमने टोटल गलत लगा लिया कैश बुक का, लिखा तो वन थाउजेंड ही, लेकिन कैश बुक में हमने टोटल गलत लगा लिया। तो अगर एक सब्सिडरी बुक या जो ये कैश बुक्स हैं इनका टोटल अगर हम गलत लगा लें, हमारे पास बैलेंस अगर इनके गलत आ जाएं, तो गड़बड़ी सिर्फ इसमें हुई है, लेकिन उधर लेजर अकाउंट्स में तो नहीं हुई है ना। तो इसलिए इन गड़बड़ियों की वजह से हमारा जो trial balance है उसमें हमें डिफरेंस देखने को मिलेगा। एक और बात आपको मैं यहां पर ही हिंट की फॉर्म में अभी बता दूं कि ये जितनी भी एरर्स होती हैं जो कि आइडेंटिफाई की जा सकती हैं, इन्हें ना वन साइडेड एरर्स भी बोला जाता है, क्योंकि ये एक साइड पर हो रही हैं, दूसरी साइड पर नहीं हो रही हैं। तो इसलिए इस तरह की जो एरर्स होंगी वो trial balance में हमेशा डिफरेंस लेकर आएंगी ही आएंगी। जैसे देखिए आपको यहां पर भी एक एग्जाम्पल की फॉर्म में बता रखा है कि मान लो परचेज बुक का आपने टोटल लगाया लेकिन आपने वन थाउजेंड एक्सेस में ऐड कर लिया, ठीक है, टोटलिंग करने में गलती हो गई। तो जब आप इसके टोटल को फर्दर परचेज अकाउंट में पोस्ट करोगे, सीखा है ना हमने पोस्टिंग करना लेजर पोस्टिंग में, तो जब हम ये परचेज बुक में से उठाकर परचेज अकाउंट में पोस्टिंग करेंगे तो परचेज अकाउंट में भी वन थाउजेंड ज्यादा होगा क्योंकि हमने टोटल गलत लगाया है। तो जब परचेज अकाउंट में गलत है तो जब हम इस अकाउंट के बेसिस पर आगे trial balance बनाएंगे तो trial balance में भी वन थाउजेंड डेबिट साइड पर ज्यादा ही शो होगा, जिसकी वजह से trial balance टैली नहीं करेगा। Moving on to the next error, यहां है posting to the wrong side. अब रॉन्ग साइड कितनी साइड्स होती हैं, एक डेबिट साइड है और एक क्रेडिट साइड है। तो अगर हमने गलत साइड पर पोस्टिंग कर दी, आनी तो चाहिए थी लेजर अकाउंट की डेबिट साइड पर, लेकिन हमने पोस्टिंग कर दी क्रेडिट साइड पर, तो उससे असर पड़ जाएगा trial balance पर। बिल्कुल इसी तरीके से आनी तो चाहिए थी क्रेडिट साइड पर, लेकिन हमने पोस्टिंग कर दी डेबिट साइड पर। तो अगर if instead of posting an amount to the debit side of an account, it is posted on the credit side or vice versa, trial balance match नहीं करेगा, टैली नहीं करेगा। जैसे एग्जाम्पल, गुड्स टू थाउजेंड की हमने गोपाल से परचेज की थी। अब इसकी जर्नल एंट्री बनाकर देखो दिमाग में क्या बनेगी। इसकी जर्नल एंट्री बनेगी purchases account debit to Gopal. तो purchases account debit to Gopal, ये जर्नल एंट्री बनेगी इसकी। लेकिन मान लो अगर हमने लाइक सपोज गोपाल का अकाउंट बनाया, अब गोपाल इसमें क्या हो रहा है, टू है ना, क्रेडिट हो रहा है। लेकिन सपोज कीजिए अगर हमने यहां पर लिख दिया टू परचेजेस, अगर हमने यहां पर पोस्टिंग कर दी डेबिट साइड में, सॉरी क्रेडिट साइड में करने की बजाय हमने गोपाल की डेबिट साइड में अगर पोस्टिंग कर दी तो ये गड़बड़ हो जाएगी। तो इस केस में हमें क्या करना पड़ेगा, इस केस में हमारा जो trial balance है वो मैच नहीं करेगा, तो हमें इस गलती को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। अब देखिए नेक्स्ट एरर जो है वो कौन सी है, वो है पोस्टिंग ऑफ रॉन्ग अमाउंट। देखो वहां रॉन्ग साइड था, अब रॉन्ग अमाउंट है। Trial balance will not tally, मतलब मैच नहीं करेगा, if the posting in an account is made with an incorrect amount. देखो ये ए और एन आर्टिकल्स है ना, आपको पता है कि ये एक की जगह पर यूज होते हैं, तो यहां पर दोनों अकाउंट्स में, मतलब जैसे हमने डेबिट और क्रेडिट में क्या किया था कि अगर एक अकाउंट डेबिट होता है तो दूसरा अकाउंट क्रेडिट होता है, लेकिन यहां पर आपको सिर्फ एक के पहलू से बता रहे हैं कि अगर एक के खाते में हमने गलत अमाउंट डाल दी है तो उस वजह से हमारा trial balance जो है वो मैच नहीं करेगा। जैसे गुड्स छह सौ रुपए की हमने परचेज की थी महेंद्र से, तो जैसे वो गोपाल वाला केस था, बिल्कुल उसी तरीके से देखो कि जर्नल एंट्री क्या बनेगी, purchases account debit to Mahendra. If it has been correctly entered in the purchase book but while posting to the Mahendra's credit side, क्योंकि टू महेंद्र है ना तो महेंद्र की क्रेडिट साइड पर पोस्ट होनी चाहिए, लेकिन जब हमने महेंद्र की क्रेडिट साइड पर पोस्टिंग की तो हमने सिक्स हंड्रेड की बजाय एक जीरो कम लिख दी, सिक्सटी। तो खुद सोचकर देखो परचेज बुक में तो फाइव हंड्रेड गया है डेबिट साइड पर, लेकिन महेश सेम उसी इक्वल अमाउंट से क्रेडिट नहीं हुआ, वो सिर्फ सिक्सटी से क्रेडिट हुआ है, तो आपको कितना डिफरेंस, सॉरी सिक्स हंड्रेड से डेबिट हुई थी परचेज, तो आपको फाइव फोर्टी का डिफरेंस देखने को मिलेगा और सिंपल सी बात, आपका trial balance मैच नहीं करेगा। अब अगर हम फिर से बात करें एक और एरर की, तो वो क्या है, omission of the posting of one side of an entry. फिर से वही कंसेप्ट, वन साइडेड एरर्स है ना, तो मान लो five hundred have been received from Ram, तो कैश बुक में तो करेक्टली एंटर कर दिया, लेकिन राम में हम लेजर अकाउंट्स में पोस्ट करना ही भूल गए, राम के अकाउंट में क्रेडिट साइड पर हम पोस्टिंग करना ही भूल गए। तो फिर से देखो कैश बुक में हमने पांच सौ जो रिसीव किया था तो कैश बुक तो पांच सौ से डेबिट कर दी, लेकिन डेबिट के अगेंस्ट क्रेडिट वाली अमाउंट हमने डाली ही नहीं है किसी अकाउंट में, तो हमें trial balance में डिफरेंस देखने को मिलेगा।
बिल्कुल इसी तरीके से हमारे पास है एक double posting in a single account, फिर से सिंगल मतलब वन अकाउंट। तो एक अकाउंट में जैसे five hundred have been received from Shyamlal and correctly entered in the cash book, but if it is posted twice to the credit side of Shyamlal's account, तो trial balance मैच नहीं करेगा, क्योंकि श्यामलाल से पैसे तो एक बार रिसीव हुए हैं, तो कैश बुक में तो हमने एक ही बार लिखा है, लेकिन जब श्यामलाल के खाते में हमने लिखा, इसके अकाउंट में जब हमने लिखा तो दो बार लिख दिया, तो जिस वजह से trial balance मैच नहीं करेगा। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, नेक्स्ट है हमारे पास, और I think ये लास्ट है इस पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये है errors of totalling and balancing of accounts in the ledger. देखो जो हमने फर्स्ट पॉइंट रॉन्ग कास्टिंग वाला पढ़ा था वो तो पढ़ा था सब्सिडरी बुक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, अब आपको लेजर अकाउंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से समझा रहे हैं। हम लेजर अकाउंट्स भी तो पोस्टिंग बैलेंसिंग सब सीख कर आए हैं ना, तो जब लेजर अकाउंट्स की हमने बैलेंसिंग करनी है, हो सकता है कि हमने टोटलिंग में कोई गलती कर दी हो, हो सकता है हमने बैलेंसिंग में कोई गलती कर दी हो, प्लस माइनस में कोई गलती कर दी हो, तो जिस वजह से एरर्स हो जाएंगी और हमें trial balance में डिफरेंस देखने को मिल सकता है। Errors may occur in the totalling of the debit and credit sides of accounts in the ledger and या और in the balancing of accounts in the ledger because the balances of accounts are transferred to the trial balance. इसलिए अगर उनमें गलती है तो trial balance टैली नहीं करेगा, trial balance मैच नहीं करेगा। तो मुझे उम्मीद है कि अभी तक का ये कंसेप्ट जिसमें एक आपको समझाया कि what were the errors जो कि trial balance को इफेक्ट कर रही थी, वो आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गया होगा। देखिए अर्लियर मैंने एरर्स में जब स्टार्टिंग करवाई है आपको, तो मैंने आपको कहा था वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब हम जो ये सेकंड पार्ट एरर्स का शुरू करेंगे, this is the most important. ये अगर आप देख सको तो मेरी बुक में आपको ब्लू कलर से लिखी हुई कुछ लाइंस दिख रही हैं, ये ही क्वेश्चन बनकर आती हैं। आपको यही लिखा हुआ आता है कि trial balance is not a conclusive proof of the accuracy of the books of accounts, comment. तो आपने बेसिकली ये वाली एरर्स डिस्कस करनी होती हैं उस क्वेश्चन में कि वो कौन सी एरर्स हैं जो trial balance से डिस्क्लोज नहीं होती हैं। इसका मतलब क्या है? देखो मतलब सिंपल सा ही है कि हमने जब trial balance बनाया तो हमने कहा कि भाई डेबिट और क्रेडिट के बैलेंसेस का टोटल मैच कर गया, लेकिन अगर नहीं मैच किया तो हमने फाइंड आउट कर लिया।
अब यहां पर है कि टोटल मैच कर गया लेकिन फिर भी कुछ गलतियां रह गई, तो इसीलिए trial balance जो है वो कोई हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी प्रोवाइड करने वाला प्रूफ नहीं है कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स सही बनी है। कुछ ऐसी एरर्स होती हैं जो trial balance से रह जाती हैं आइडेंटिफाई होने से, इसलिए वो एरर्स को हम not disclosed by trial balance वाली कैटेगरी में कवर करते हैं। तो main object of preparing a trial balance is to check the accuracy of accounts. Trial balance बनाने का जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो यही होता है कि ये चेक किया जा सके कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स सही बनी है या नहीं बनी है। लेकिन equality of debits and credits of the trial balance does not mean, equality का मतलब यहां पर टोटल मैच से ही है कि डेबिट साइड का टोटल क्रेडिट साइड के टोटल के बराबर है। इसका मतलब ये नहीं है, डज not mean मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि there are absolutely no errors in the books of accounts. इसका मतलब ये नहीं है कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स में कोई एरर ही नहीं हुई है, कोई गलती ही नहीं हुई है। There may be a number of errors which may remain undetected in spite of the agreement of the trial balance की चाहे trial balance मैच हो गया है लेकिन फिर भी कुछ ऐसी गलतियां हो सकती हैं कि जो कि छुपी हुई रह जाएं। अनडिटेक्टेड का मतलब छुपी हुई रह जाएं, जिनके बारे में पता ना चले, लेकिन ऐसी एरर्स को फिर हमें फाइंड आउट करना पड़ता है। इसीलिए ये बात कही गई है जो कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूं। तो there are certain errors which do not affect the agreement of trial balance. Such errors are also called the limitations of trial balance. देखो कितना अच्छा पॉइंट आपको यहाँ पर बता रखा है कि इन एरर्स को लिमिटेशंस ऑफ trial balance भी कहा जा सकता है। तो फिर से आपको एक और नया क्वेश्चन पता चल गया इस पर्टिकुलर लाइन के अलावा कि आपको ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि what are the limitations of trial balance, तो वो कौन कौन सी एरर्स हैं। अब आप पहले पूछोगे कि भाई हमें पता कैसे चलेगा कि ये एरर्स हुई हैं, तो मैंने अर्लियर आपको क्या बताया था कि जैसे जैसे हम अपने बिजनेस में डिफरेंट पार्टीज के साथ डील करते चले जाएंगे वैसे वैसे हमें पता चलेगा। जैसे मैं आपको इस फर्स्ट पॉइंट में ही एक एग्जाम्पल की फॉर्म में समझाऊंगी। देखिए जैसे ये पहली एरर हमें बता रखी है एरर ऑफ ओमिशन। ओमिशन का मतलब क्या होता है? ओमिशन का मतलब होता है भूल जाना, सिंपल सी बात। एरर ऑफ ओमिशन कि हम भूल गए, हमने रिकॉर्ड कर लिया, हमने सोर्स डॉक्यूमेंट के बेसिस पर हमने सोर्स डॉक्यूमेंट मतलब जनरेट कर लिया, हमने वाउचर्स जो प्रिपेयर करने थे वो प्रिपेयर कर लिए, लेकिन हुआ क्या, हम ट्रांजैक्शन को ऑल टुगेदर बिल्कुल ही रिकॉर्ड करना भूल गए, अनरिकॉर्डेड ही रह गई वो। ना तो हमने उसकी कोई जर्नल एंट्री पास की, ना ही हमने सब्सिडरी बुक्स, मतलब बहुत सारे वाउचर्स होते हैं ना, बहुत सारे पेजेस होते हैं, हो सकता है कि दो इकट्ठे ही वाउचर्स टर्न हो गए, तो एक जो वाउचर बीच में था वो रह ही गया, आइडेंटिफाई नहीं किया हमने उसे, तो उसके बेसिस पर ना तो कोई जर्नल एंट्री पास की हमने, ना ही हमने सब्सिडरी बुक्स में कोई पोस्टिंग की। तो इस तरह की एरर्स को हम एरर ऑफ कमीशन बोलेंगे। अब इसे एक एग्जाम्पल की फॉर्म में समझते हैं। जैसे मान लो हमने गुड्स परचेज की गोपाल से, तो हमने एंट्री क्या पास करनी थी, purchases account debit to Gopal, या हमने जो सब्सिडरी बुक बनाई होगी परचेज बुक, हम उसमें रिकॉर्डिंग करेंगे। लेकिन सपोज कीजिए कि हम ये जर्नल एंट्री पास करना ही भूल गए, ओमिट हो गई ये जर्नल एंट्री, हमने इसकी किसी तरह की कोई रिकॉर्डिंग की ही नहीं। तो अब इस केस में क्या होगा, देखो मैंने रिकॉर्डिंग नहीं की, लेकिन अगर देखा जाए लॉजिकली तो गोपाल जो है वो मुझसे पैसे डिमांड करने आएगा ना। गोपाल से मैंने खरीदी है, परचेज किया है माल, उधार पर खरीदा है, तो that means Gopal आज ना सही कल सही, लेकिन मुझसे पैसे मांगने आएगा। अगर मैंने रिकॉर्डिंग नहीं की इसको, ना तो जर्नल एंट्री की फॉर्म में ना ही आगे सब्सिडरी बुक्स में मुझे मैंने रिकॉर्डिंग की, तो that means ना तो इसका डेबिट वाला पहलू रिकॉर्ड हुआ ना ही इसका क्रेडिट वाला पहलू रिकॉर्ड हुआ। तो जो trial balance है उसकी डेबिट और क्रेडिट दोनों साइड्स पर इसका असर देखने को मुझे नहीं मिलेगा, trial balance मैच कर जाएगा। लेकिन जब गोपाल मुझसे पैसे वसूलने आएगा तो मैं चेक करूंगी गोपाल का अकाउंट कि भाई गोपाल मुझसे किस बात के पैसे लेने आया है। जब मैं देखूंगी तो मुझे पता चलेगा कि भाई या तो रिकॉर्डिंग नहीं हुई है या गोपाल झूठ बोल रहा है। अब ये तो है नहीं है कि गोपाल झूठ बोलेगा, क्यों? क्योंकि आपको पता है कि वाउचर्स प्रिपेयर होते हैं, मीमोज प्रिपेयर होते हैं, एक कॉपी आपके पास रहती है, एक कॉपी क्रेडिटर के पास भी जाती है। तो इस वजह से, इस सबूत के बेसिस पर आपको फिर पता चलेगा कि आपने रिकॉर्डिंग नहीं की है। सो इस तरह से ये जो गलतियां हैं वो आइडेंटिफाई होंगी। तो मुझे उम्मीद है कि ये ओमिशन वाला कंसेप्ट भी आपको समझ में आ गया। तो ओमिशन में बेसिकली आपको क्या पता चला, क्या एक डिफरेंस पता चला? देखो अभी तक की जितनी भी हमने एरर्स पढ़ी वो थी वन साइडेड एरर्स, तो एक पर असर पड़ रहा था। लेकिन इसमें क्या हुआ है, इसमें पूरी की पूरी जर्नल एंट्री रिकॉर्ड ही नहीं हुई है, पूरी की पूरी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड ही नहीं हुई है। तो ना तो इसका डेबिट वाला पहलू रिकॉर्ड हुआ ना इसका क्रेडिट वाला पहलू रिकॉर्ड हुआ, तो इसलिए ये टू साइडेड एरर है। कौन सी एरर है? टू साइडेड एरर है। इसीलिए इस तरह की जो एरर्स होंगी उनका हमें trial balance पर कोई असर नहीं दिखेगा।
So such an error will not affect the agreement of the trial balance as neither the transaction has been entered in the debit side of an account nor on the credit side of any other account. तो मतलब वही सेम जो मैंने आपको बताया, ना तो उसका डेबिट वाला पहलू रिकॉर्ड हुआ है ना ही उसका क्रेडिट वाला पहलू रिकॉर्ड हुआ है। तो मुझे नहीं लगता कि अब आपको ये एग्जाम्पल बताने की जरूरत है, क्योंकि जैसा मैंने समझाया आपको समझ में आ जाना चाहिए। अब हम मूव ऑन करेंगे सेकेंड एरर की तरफ। सेकेंड एरर जो हमारे पास ये not disclose वाले में है वो है एरर ऑफ कमीशन। कमिट कर दिया है हमने, कुछ कुछ गलत कमिट कर दिया है। If a wrong amount is entered either in the journal or in the subsidiary books, the trial balance will tally because the same amount, चाहे wrong though wrong, will be posted in both the accounts affected by the transaction. अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है फिर से वही एग्जाम्पल कि हमने परचेज की थी गोपाल से, तो हमने एंट्री पास की, ठीक है। अब हमने एंट्री पास कर ली, पहले तो था कि एंट्री ही नहीं पास की, अब हमने एंट्री पास कर ली। Let suppose हमने गोपाल से गुड्स तो खरीदी थी चार हजार की, लेकिन हमने यहां पर जो रिकॉर्डिंग की वो चार सौ से कर दी। अब यहां रिकॉर्डिंग हमने चार सौ से की। अब आपको इतना पता है कि जर्नल के बेसिस पर ही आगे लेजर अकाउंट्स बनाए जाते हैं। तो जब हमने लेजर अकाउंट्स प्रिपेयर किए तो परचेज की डेबिट साइड, या अगर हमने सब्सिडरी बुक बनाई है तो सब्सिडरी बुक्स में भी चार सौ के अकॉर्डिंगली रिकॉर्डिंग हुई है, और जब हमने गोपाल का लेजर अकाउंट बनाया तब भी चार सौ के अकॉर्डिंगली ही रिकॉर्डिंग हुई है। तो that means जब trial balance हमारा बनेगा तो उसकी डेबिट साइड पर चार सौ का असर है और क्रेडिट साइड पर भी चार सौ का ही असर है। अमाउंट तो सेम है ना, चाहे गलत है, तो डेबिट और क्रेडिट के टोटल में फर्क नहीं आ सकता। लेकिन फिर से मैं कहूंगी कि ये गलती आइडेंटिफाई कब होगी? जब गोपाल आएगा पैसे लेने के लिए और वो अपना वाउचर दिखाएगा, अपनी कॉपी दिखाएगा और आपको कहेगा कि मुझे चार हजार रुपए की पेमेंट करो, तब आप चेक करोगे कि हमने तो चार सौ रिकॉर्ड किया हुआ है। फिर आप आइडेंटिफाई करोगे और पता लगाओगे कि ये गलती किस नेचर की हुई है। अभी देखिए जो नेक्स्ट कैटेगरी है, नेक्स्ट एरर्स हैं इस कैटेगरी में, वो कौन सी हैं? वो है कंपनसेटिंग एरर्स। कंपनसेशन या कंपनसेटिंग एरर्स का मतलब क्या है? इसमें है कि एक एरर दूसरी एरर को छुपा रही है। गलतियां हुई हैं लेकिन गलतियां ऐसे हो रही हैं कि एक गलती दूसरी गलती को ओवरकम कर रही है, उसे छुपा रही है, उसे ढक रही है, तो ऐसी एरर्स को हम कंपनसेटिंग एरर्स कहते हैं। जैसे if the effect of one error is neutralized by the effect of sorry by the effect of some other error, such errors are called compensating errors, जो मैंने अभी अभी आपको मीनिंग बताया। अब आपको एक एग्जाम्पल की फॉर्म में इसे समझना है। जैसे आपको एग्जाम्पल बता रहे हैं कि अनिल के खाते की डेबिट साइड पर आपने पोस्टिंग करनी थी और क्या पोस्टिंग की है, fifty are posted instead of five hundred. आपने डेबिट और क्रेडिट के कंसेप्ट को दिमाग में रखना है क्योंकि trial balance में हमने इन्हीं दोनों के टोटल्स देखने होते हैं ना, आपस में मैच कर रहे हैं या नहीं। तो देखो बहुत ही ध्यान से, आपने क्या पोस्ट कर दिया अनिल की डेबिट साइड पर, फिफ्टी, करना क्या था फाइव हंड्रेड, तो गलती कर दी ना, एक जीरो कम लगा दी। लेकिन आगे देखते हैं दूसरी गलती क्या है। दूसरी गलती है while posting on the debit side of Sunil's account, Sunil के अकाउंट में पांच सौ रुपए are posted instead of fifty. अब सुनील के खाते में फिफ्टी की बजाय हमने क्या पोस्ट कर दिया है, फाइव हंड्रेड। तो देखो बहुत ही ध्यान से, होना तो साढ़े पांच सौ ही चाहिए था ना डेबिट, और हुआ अब भी साढ़े पांच सौ ही है डेबिट। तो that means कि ये इस तरह की एरर्स हैं जिनमें एक में जीरो कम और एक में जीरो ज्यादा लगने की वजह से दोनों एरर्स ने एक दूसरे को कंपनसेट कर दिया है। सो, ये जो एरर्स हैं वो नेट इफेक्ट जो है वो नलीफाई कर देंगी, खत्म कर देंगी, और इस तरह की एरर्स होने के बावजूद भी जो trial balance है वो एग्री कर जाएगा। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं very very and very important error फिर से इस कैटेगरी में, एरर ऑफ प्रिंसिपल्स। अब ये कौन से वाला प्रिंसिपल लिखा हुआ है, देखो ये प्रिंसिपल जो यहाँ लिखा हुआ है वो सिद्धांत वाला प्रिंसिपल लिखा हुआ है। अब इसका मतलब क्या होता है, देखिए इस एरर को समझने से पहले चलिए एक बार रिकॉल करते हैं कि जो हमारे एक्सपेंडिचर होते हैं वो कितनी टाइप के होते हैं। वैसे तो आपने अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजीज में इन्हें समझा होगा। देखिए एक्सपेंडिचर जो होता है वो बेसिकली दो तरह का होता है। एक तो होता है कैपिटल नेचर का, जिसे हम कैपिटल एक्सपेंडिचर बोल देते हैं, और एक होता है रेवेन्यू नेचर का, जिसे हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बोलते हैं। देखो जो कैपिटल एक्सपेंडिचर किया जाता था हम उसमें basically plant and machinery, land and building, इस तरह के मतलब एसेट्स को परचेज करने से रिलेटेड जो हमारी ट्रांजैक्शंस होती थी उन्हें कवर करते थे, क्योंकि एसेट्स पर जो एक्सपेंडिचर किया जाता है वो इसलिए किया जाता है ताकि हम एसेट्स को आगे आने वाले सालों में यूज कर सकें, ताकि ये हमारी कहते हैं ना प्रोडक्शन कैपेसिटी को इंक्रीज करने में सहायक होती हैं, मददगार होती हैं एसेट्स। तो इसलिए हम एसेट्स के खर्चे को कैपिटल एक्सपेंडिचर में कवर करते थे। ठीक है, लेकिन गुड्स को परचेज करना, रॉ मटेरियल परचेज करना, ये सब कंसेप्ट्स जो थे जिन्हें हम एक साल के अंदर अंदर ही कंज्यूम कर लेंगे, जिनसे हम बेनिफिट्स एंजॉय कर लेंगे, इस तरह के जो एक्सपेंडिचर होते हैं हम उन्हें रेवेन्यू नेचर के एक्सपेंडिचर बोलते हैं, हम उन्हें कैपिटल नेचर के एक्सपेंडिचर नहीं बोलते हैं। ये कंसेप्ट्स हम टर्मिनोलॉजीज में भी समझ कर आए हैं। तो अब आपको जो ये एरर है वो इन्हीं दो बातों पर आधारित बता रहे हैं कि अकाउंट्स का ये प्रिंसिपल है कि कुछ एक्सपेंडिचर को हमने कैपिटल एक्सपेंडिचर मानना होता है और कुछ एक्सपेंडिचर्स को हमने रेवेन्यू नेचर का एक्सपेंडिचर मानना होता है। लेकिन क्या हो अगर हम कैपिटल नेचर के एक्सपेंडिचर को रेवेन्यू नेचर का मान लें या रेवेन्यू नेचर के एक्सपेंडिचर को कैपिटल नेचर का अगर मान लें तो क्या गड़बड़ हो सकती है। सबसे पहले एक एग्जाम्पल समझते हैं। For example, purchase of furniture for cash. देखो, आप में से भी काफी बच्चे ऐसे होंगे जो स्टार्टिंग में इसकी जर्नल एंट्री ना purchases account debit to cash करते होंगे, लेकिन अब धीरे धीरे आपको ये चीज पता चल गई होगी कि जब गुड्स के साथ परचेज वर्ड लिखा हुआ हो तो ये एंट्री आती है, अगर परचेज वर्ड के साथ किसी एसेट का नाम लिखा हुआ हो तो वो कैपिटल नेचर का एक्सपेंडिचर माना जाता है। तो उस केस में जो जर्नल एंट्री बननी चाहिए वो बननी चाहिए furniture account debit to cash. अब देखो बहुत ही ध्यान से, यहां पर हमने करना था furniture account debit to cash, लेकिन हमने कर दिया purchases account debit to cash. तो डेबिट तो हुआ ना एक खाता, चाहे वो फर्नीचर की बजाय परचेजेस हो गया, तो डेबिट तो हुआ ना कुछ ना कुछ। एक चीज डेबिट हो रही है उसके ऑपोजिट दूसरी साइड पर कैश क्रेडिट भी हो रहा है। तो that means अगर हम trial balance के डेबिट और क्रेडिट साइड को मैच करने वाले कंसेप्ट से सोचें तो डेबिट साइड पर भी कुछ आया है और क्रेडिट साइड पर भी कुछ आया है, तो trial balance तो मैच करेगा। लेकिन ये जो गलती है this is called the error of principle. और इसमें कौन सी एरर हुई है? इसमें कैपिटल एक्सपेंडिचर को रेवेन्यू नेचर का एक्सपेंडिचर मानने की गलती हुई है। तो मुझे उम्मीद है कि ये बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में आ गया। चलिए अब एक और एग्जाम्पल समझते हैं। देखिए दूसरी एग्जाम्पल जो है अब उसमें है, मान लो इंस्टॉलेशन एक्सपेंसेस या paid wages to the labour for the installation of machinery in factory rupees four thousand. मान लो ये जर्नल एंट्री है, मान लो ये ट्रांजैक्शन है हमारे पास जिसमें हमने लेबर को वेजेस पे की हैं, हमने हमारी फैक्ट्री में मशीनरी लगवाई है, फिटिंग करवाई है, मशीनरी को इंस्टॉल करवाई है। अब आपको अगर याद हो तो हमने इस तरह की जर्नल एंट्रीज बहुत ही अच्छे तरीके से समझी हैं कि जब भी कोई फिक्स्ड एसेट खरीदी जाती है, कैपिटल नेचर की कोई फिक्स्ड एसेट खरीदी जाती है और उस वक्त कोई इंस्टॉलेशन का अगर इंस्टॉलेशन का अगर खर्चा हो तो उसे हम एसेट में ही डेबिट करते हैं। तो इसका मतलब फिर से यहां पर होना क्या चाहिए था, यहां पर होना चाहिए था machinery account debit to cash, वो मशीनरी की कॉस्ट में ही ऐड होना चाहिए था। लेकिन अगर हम wages account debit to cash कर देते हैं तो फिर से this is an error of principle. ठीक है, अब अगर कुछ ऐसा लिखा हुआ आ जाए जिसमें आपको हो repairs to machinery, repairs to machinery. अब देखो मशीनरी हम यूज करते आ रहे हैं, पुरानी हो गई तो कुछ रिपेयर्स करवाने की जरूरत पड़ी। रिपेयर हमने इसलिए करवा ली कि चलो इस साल के सेशन के लिए ही सही, कम से कम वो मशीनरी हमारा ये वाला साल कटवा जाए, तो रिपेयर्स हमने करवाई हैं। और रिपेयर्स जो होती हैं वो रेवेन्यू नेचर की होती हैं, वो कैपिटल नेचर की नहीं होती हैं। तो अब इसमें अगर हम machinery account debit to cash कर देते हैं तो it will be wrong, क्योंकि ये रिपेयर्स हैं और ये रेवेन्यू नेचर का है। तो इस केस में जर्नल एंट्री होनी चाहिए repairs to machinery account debit to cash account, मतलब इसमें अब एसेट का अकाउंट डेबिट नहीं होना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये जर्नल एंट्रीज के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ में आ गया कि किस तरह से हमने ये लॉजिक्स किए हैं, हमने ये लॉजिक्स समझे कि किस तरह से तो हमें अगर कैपिटल नेचर का हो कोई एक्सपेंस एक्सपेंडिचर तो हमने एसेट को डेबिट करना होता है, ठीक है। लेकिन अगर रेवेन्यू नेचर का हो तो हमें उस रेवेन्यू नेचर के एक्सपेंडिचर को डेबिट करना होता है, हमने हमारी फिक्स्ड एसेट को डेबिट नहीं करता है करना है। So all these are actually the errors of principles. तो मुझे उम्मीद है कि ये जो एरर ऑफ प्रिंसिपल है जिसमें आपको ये कंसेप्ट बताया गया है कि हमें प्रॉपर डिस्टिंक्शन करना आना चाहिए कैपिटल और रेवेन्यू नेचर की आइटम्स में, अगर ना किया जाए तो हम इन्हें एरर्स ऑफ प्रिंसिपल की कैटेगरी में कवर करेंगे। ये आपको अच्छे से समझ में आ गया।
अब देखिए बहुत ही ध्यान से, last errors of posting in wrong account. If while posting from the books of original entry posting is made to a wrong account but on the correct side, side सही है। अब जैसे मैं ना बहुत ही सिंपल सी एग्जांपल दूंगी, हमने ऊपर सुनील और अनिल वाली एग्जांपल पढ़ी थी। मान लो हमने अनिल के अकाउंट को डेबिट करना था, लेकिन अनिल की बजाय हमने सुनील के अकाउंट को डेबिट कर दिया, तो डेबिट तो हो गया ना भाई, तो डेबिट साइड का इफेक्ट तो आ गया, तो trial balance मैच कर जाएगा। आपको यही कंसेप्ट यहां पर बता रहे हैं। एग्जाम्पल भी देखिए, if goods are sold to Ram on credit, लेकिन एंट्री क्या होनी चाहिए थी, goods are sold to Ram on credit, entry होनी चाहिए थी राम टू सेल्स, लेकिन आपने क्या कर दिया, आपने राम की जगह पर श्याम के अकाउंट को डेबिट कर दिया, तो डेबिट तो हुआ ना एक अकाउंट, तो trial balance मैच कर जाएगा, चाहे ये एरर रह गई है। तो मुझे उम्मीद है कि ये एरर्स का कंसेप्ट जो आपको आज समझाया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, फिर से बता रही हूँ, फाइनल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गया होगा। जितनी भी एग्जाम्पल्स देकर आपको समझाया गया है, आपको ये कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट सेशन में, जिसमें हम trial balance के कंसेप्ट को और आगे बढ़ाएंगे और देखेंगे कि इसमें और क्या कुछ नया है, और फिर इसके कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी ट्राई करेंगे।
जुड़े रहिए चैनल के साथ, जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है। शेयर कीजिए वीडियोस को, लाइक कीजिए वीडियोस को, do comments also. Thank you so much for watching and have a nice day.